वो सपने बता दीजिए।
सपने ये है कि रोड बनाना है, नाला बनाना है, लोग को रोज़गार देखना है।
जी जी।
देखिए, अभी जैसे कि काफ़ी अच्छा है, वो ऑलरेडी जो है अभी अच्छा सरकार का, राज्य सरकार का जो निधि है, जिसमें कि आपका फिर छठा वित्त कहते हैं, अभी उसको सिक्स फाइनेंस कमीशन बोलते हैं, राज्य सरकार का निधि होता है, जिसमें सड़क बनाने के लिए प्रावधान किया गया है कि सड़क बना डेवलपमेंट मद में सड़क बनाने के लिए तीस परसेंट राशि दिया जाता है, जिसमें कि जो भी नगर निकाय है उसको सड़क बना सकता है। तो वो सड़क निकाय के लिए पैसा वहाँ पे बिहार सरकार की तरफ से दिया जाएगा, उसे ये सड़क और नाला का निर्माण आसानी से कर पाएंगे। वो फंड सभी नगर निकायों के लिए उपलब्ध होगा और हम लोग उसको पूरा प्रयास करके जल्द से जल्द वह राशि जो है, अगर हमारा हमारे भाई साहब का विजय होता तो हम लोग उस पर खूब प्रयास करके सरकार से राशि ला के और इस वार्ड को जो है एक जो मॉडल वार्ड बोलते हैं उस वार्ड के तरह इस वार्ड को बनाएंगे और मॉडल वार्ड के तरह जो है पूरे आप इसको समस्तीपुर ज़िला में इसको मॉडल वार्ड बनाएंगे।
गांधी के सपनों का भारत में हमारी यात्रा पहुंची है नगर परिषद क्षेत्र ताजपुर। आपको बता दूं कि लोकतंत्र ताजपुर नगर परिषद क्षेत्र का चुनाव होना तय है।
2022 को ताजपुर
इसी कड़ी में हमारी मुलाकात हो रही है अनिल कुमार शाह जी से, जो लगभग पंद्रह वर्षों से सामाजिक कार्यकर्ता हैं। जनता के साथ उनके दुख में सुख में हर घड़ी खड़े रहते हैं। अनिल शाह जी, आप सामाजिक कार्यकर्ता थे, समाज का उत्थान आप कर ही रहे थे सामाजिक कार्यकर्ता होते हुए, तो आपको क्या लगा कि इन सभी चीज़ों से हटकर आप राजनीति में आकर के समाज की सेवा करना चाह रहे हैं? इनको थोड़ा वेरीफाई करिए।
इसलिए कि यहाँ जो मुखिया लोग जीत जीत रहे हैं, मेंबर लोग जीत रहे हैं, काम नहीं हो रहा है, इसलिए मैं खुद अपने आ गया हूँ इसमें।
जी। अच्छा, तो आपको कहीं ना कहीं लग रहा है कि मैं जब जवाबदेही लूँगा इस समाज में, इस वार्ड में, तो कहीं ना कहीं जो ट्रांसपेरेंसी है, जो काम को लेकर के, वो सही तरीके से हो पाएगा।
काम सही तरीके से होगा।
जी, बहुत अच्छा। क्या शुभ नाम हुआ भैया आपका?
अजीत कुमार।
कहीं ना कहीं ये जो अभी चुनावी युद्ध है उसमें आप भी भैया के साथ हैं।
बिल्कुल बिल्कुल साथ में है।
जी, तो आपसे भी एक क्वेश्चन होगा हमारा, क्योंकि आप काफ़ी युवा हैं, तो युवा को देखते हुए एक क्वेश्चन होगा कि युवा आज नशा, पलायन और बेरोजगारी जैसी समस्याओं से जूझ रहे हैं, तो जब भैया चुनाव अनिल कुमार शाह जी जब चुनाव जीत करके आ जाएंगे तो उनको कैसे कंट्रोल किया जाएगा आप लोगों की मदद से? जी
देखिए, अभी जो नगर परिषद का जब निर्माण होगा, सभी पंचायतों में सभी जगह जब नगर परिषद नगर पंचायत अब बना है, तो इसमें बहुत सारी सरकार की योजनाएं हैं जो कि मिलेंगी और जो अभी जानकारी में है और जानकारी में नहीं है, उस तरह का बहुत सारा फंड है सरकार का जो कि अब मिलेगा, तो उससे लोगों का रोज़गार बढ़ेगा। ये निश्चित है कि रोज़गार बढ़ेगा। रोज़गार बढ़ेगा तो पलायन कमेगा, ये निश्चित बात है।
जी।
दूसरी बात है कि आ, आ, नशा का जो है वो चीज़ भी जो है कंट्रोल होगा, बेरोजगारी, शिक्षा, ये सा अशिक्षा जो है उसको उसमें भी कंट्रोल होगा, कमाई बढ़ेगा लोगों का, जब रोज़गार बढ़ेगा तो कमाई बढ़ेगा, कमाई बढ़ेगा लोगों को, बच्चों को पढ़ाने उढ़ाने का जो है ये सब बढ़ेगा, तो उससे जो है सारा चीज़ जो है उसमें ऑटोमेटिक इनडायरेक्ट उसका है वो कंट्रोल होगा।
कहीं ना कहीं सारे चीज़ों का जड़ बेरोजगारी है और बेरोजगारी जैसे ही दूर होगी तो नशा के तरफ भी रुख कम होगा।
अभी अभी सरकार का जो है उसमें सेंटर से भी पैसा आता है, स्टेट से भी आता है, नगर परिषद में कुछ केंद्र का पैसा है जो कि फिफ्टीन फाइनेंस कमीशन में पंद्रहवां वित्त आयोग के अंतर्गत मिलता है, जो राज्य सभी नगर निकायों को मिलेगा, और स्टेट गवर्नमेंट भी देती है पैसा, तो वो दोनों पैसा मिला के बहुत सारे योजनाओं को करने के लिए पैसा, हर प्रकार की चीज़ों को टच करने के लिए सॉलिड वेस्ट से लेके जिसमें कूड़ा को डोर टू टू डोर उठाने से लेके, और इसमें एन यू एल एम जैसे ट्रेनिंग संस्थानें भी खुलेंगी जिसमें लोगों को कौशल ट्रेनिंग दी जाएगी, जैसे कि फिर पर्यावरण पे भी इस पे ये होगा और ट्रेनिंग भी दी जाएगी।
जी। जी। जी।
ट्रेनिंग में जैसे क्या होता है कि आपको स्किल डेवलपमेंट ट्रेनिंग का भी सेंटर सब खुलेगा, वो सब भी है, उसके लिए भी सरकार की तरफ से फंड आता है सेंटर फंड में। तो कहीं ना कहीं जब आप इससे जुड़ रहे हैं तो उससे रोज़गार का बढ़ेगा। और चूँकि शिक्षित युवा उम्मीदवार हैं और जानकार उम्मीदवार हैं, शिक्षित उम्मीदवार है, पूरा परिवार सब लोग जानकार हैं सब चीज़ में, तो पूरे समाज को लेके आगे बढ़ाएगा बढ़ाया जाएगा। महिला हो, पुरुष हो, हिंदू हो, मुस्लिम हो, कोई भी जाति हो, सभी जाति को आगे बढ़ाने के लिए काम किया जाएगा। कोई इसमें दो ये नहीं किया जाएगा कि शुरू से हम मतलब हमारा मतलब हम लोग चाहे सारे लोग ऐसा प्रयास रहा है कि हम लोग हिंदू मुस्लिम जितने भी धर्म के लोग हैं, चाहे जाति के लोग हैं, कोई बिना भेदभाव किए हुए हम लोग जो है सबके लिए अच्छा सा विकास के लिए जो काम हो सके, अच्छे क्वालिटी में काम हो सके, भ्रष्टाचार मुक्त हो सके, महिलाओं का उत्थान हो सके, महिलाओं के लिए क्या काम किया जा सकता है उस पर हम लोग जो है करेंगे।
जी।
और चूँकि हम लोग सभी चीज़ों से अवगत हैं कि कौन-कौन सा चीज़ सरकार से मिल सकता है, वो हमको जानकारी है कि हम कैसे ले सकते हैं सरकार से, तो उसको लेते हुए जो भी समाज है हमारे यहाँ का, उसको कैसे आगे बढ़ाएंगे, उसको गांव को कैसे आगे बढ़ा के लिए उस उस पक्ष में जो है श्री अनिल कुमार जी वार्ड छः है हमारा, और इनका चिन्ह है कलम दवात, पहला नंबर है अनिल कुमार सर।
जी। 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 जी।
तो इनके लिए वोट के लिए हम कहते हैं कि सब लोग आप इनको अनिल कुमार सर जी को पूरा वार्डवासी सब भारी से भारी मतों से विजय बनावे और आगे वार्ड के लिए नहीं, एमएलए एमपी जो भी होगा उसके लिए बनाएं। और इनके साथ पूरा लोग खड़ा है, पूरा समाज खड़ा है, हम लोग खड़े हैं, और जितना भी अच्छा से अच्छा हो सकता है वह चीज़ हम आगे करेंगे। और सरकार से समाज के लिए जिससे जितना से ज़्यादा से ज़्यादा अच्छा से अच्छा फंड हो सकता है वह लेके आएंगे और सभी लोगों के लिए कलम दवात को विजय बनाएं और शिक्षक के शिक्षा के साथ जोड़ेंगे, और रोज़गार के साथ लोगों को जोड़ेंगे, समाज में जो भी कमियां हैं उसको दूर करेंगे और सभी धर्म जाति को लेके आगे बढ़ेंगे।